धर्म के आधार पर मुस्लिमों को आरक्षण मिलना चाहिए, ये बातें बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कही है। हमारे साथ JDU के प्रवक्ता हैं अभिषेक जी। अभिषेक जी, क्या मिलना चाहिए?
आरक्षण को लेकर जो हमारी पार्टी का स्टैंड रहा है, हमारे नेता का स्टैंड रहा है, वो कहकर नहीं, हमारे नेता ने करके बताया है। आपको मालूम है ना कि बिहार की सरकार ने अपने खर्च पर जातीय गणना कराई, आरक्षण का दायरा बढ़ाया, सामाजिक आधार पर बढ़ाया, हर जाति धर्म के लोगों को इसका फायदा मिल सके, अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को इसका फायदा मिल सके, इस नीति के साथ काम किया है। अब लालू जी का बयान आप आरक्षण को लेकर मत समझिए। तेजस्वी जी के नेतृत्व में लालू जी को इस बात का आभास हो चुका है कि महागठबंधन बुरी तरीके से बिहार में हार रहा है। तीसरा चरण था कल। लालू जी को लगा कि चलो हम भी मैदान में कूद पड़ते हैं, इस तरह के बयान देते हैं, शायद तुष्टीकरण हो जाए ताकि इनका राजनीतिक संतुष्टिकरण हो सके। लेकिन जनता को ये भले बेवकूफ समझते हैं, बिहार की जनता बेवकूफ नहीं है, इनके बयानों का मतलब समझती है। और नीतीश जी से तुलना मत कीजिए, नीतीश जी ने जो कहा है वो करके बताया है और पहले कर
40 सीट जीतने का दावा कल लालू यादव ने किया है।
क्या करेंगे, क्या दावा करेंगे, बताएंगे कि हाँ पिछली बार की तरह हम शून्य पर आउट होने वाले हैं। भाई कार्यकर्ताओं के मनोबल को बढ़ाना है। अभी चार चरण के चुनाव और बाकी हैं। बिहार में अभी तक इनका खाता नहीं खुल पाया है। लाख इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, सब फेल हो चुका है। तो 40 सीटें छोड़ दीजिए, अगर राष्ट्रीय जनता दल के लोग अपने शून्य के आंकड़े को बढ़ाकर एक तक भी ले आते हैं तो बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
शून्य के आंकड़े को एक तक भी ले आएंगे तो राजद के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। कैमरा सहयोगी पंकज के साथ ABP NEWS के लिए आर्यन आनंद, पटना।